हेलो एवरिमन एक बाद फेर से सहाँ आता आप सभी का अपने चैनल फट्टेग गूम पर दोस्तों जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ लिया हुगा अगर आप एक लैप्टोक और कम्पूटर यूज करते हो और अभी तक माउस का जाना यूज कर रहे हो तो यह अच्छी ब करने वाले हैं कुछ आम भी होंगे जो आपको पताऊंगे लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो आपको नहीं पताऊंगे काफी सारे शोटकट में बताने वाला हूँ अगर आप इनको सीथ गए तो आप यून प्रोफेशनल की तरह बिल्कुल कीबोर यूज कर सकते हो और बहु कौन सा नया शोटकट सीखने को आज इस वीडियो में मिला और कौन सा पहले से आपको आता था तो शुरू करते हैं सबसे पहले शोटकट से पहला शोटकट हम विंडो से लेके शुरू करते हैं पहले विंडो के बताऊंगा फिर कंट्रोल के फिर ऑल के तो विंडो का सबसे पहरा shortcut आता है नंबर कीज के साथ दोस्तों जो आपको नीचे taskbar में दिख रहा है यह जो my computer से Chrome है और यह जो तीसा में विश्वल बॉक्स में डाल रखा है आपने यह जितने भी वह डाल रखे होंगे अपनी apps आप उसको नंबर के द्वारा खोल सकते मतलब यह 1 यह 2 और यह 3 मतलब मैं window 1 दबाऊंगा तो यह सीधे-सीधे my computer खुल जाएगा और इसको मैं close करता हूं window 2 दबाऊंगा तो यह chrome खुल जाएगा जैसा कि आप देख पारे हो window 3 दबाने से यह सीधा मेरा virtual box खुल लेगा यह खुलने में थोड़ा time देता है इसलिए आपको खुल के नहीं देखा पाऊंगा मैं देखिए यह खुल चुका है window 3 यह virtual box और आप जितने भी यह apps लगाओगे उसको number के द्वारा window plus number से खुल सकत जितने भी आपकी apps होगी और यह काफी कमाल का shortcut है आप ज़रूर बताना आपने इससे पहले यह shortcut सुना था या नहीं दोस्तों दूसरा shortcut window का यह आता है window plus A जैसे ही आप window plus A प्रेस करोगे आपका notification बार खुल के इदर आ गएगा जहां पर आप सारे अपने notification देख सकते हो और window plus A दबा कर आप इसको बंद भी कर सकते हो और दुबारा खोल भी सकते हो देख रहे हो इसका response time काफी तेज है आप असानी से इस notification बार को खोल सकते हो दोस्तों तीसरा notification window के साथ आता है window plus L जिसकी मदद से आप अपने laptop को lock कर सकते हो अगर आपने इसमें password लगा रखा है तो कई बार होता है आप कहीं जा रहे हो शटडाउन नहीं करना चाहते पास एक मिनट के लिए लेकिन यह भी नहीं चाहते कि आपका laptop कोई छेड़ा फटा फट से window L दबा के इसको lock कर कर जा सकते हो और देखो यह बिना password के नहीं खुलेगा जैसे ही मैं अपना fingerprint यहाँ पर लग कर रखाया तो आप लिट डाउन करके जाते हो लेकिन कहीं बार ऐसा होता है आपको laptop को छेड़ देता है तो आप window plus L दबा के इसको lock करके जा सकते हो आपका laptop शटडाउन भी नहीं होएगा दोस्तों जो चोछा shortcut निकल के आता है window plus up and down arrow की यह भी काफे कमाल का shortcut है जैसे कि आ पानी पड़ेगी देखो यह full screen हो गया और दोस्तों आप इसको दुबारा minimize करना चाते हो तो window plus down arrow की यह पहले थोड़ा सा minimize होगा मतलब जो full screen से exit हो जाता है और अगर आप दुबारा इसको minimize करके task bar पर जाना चाते हो तो आप दुबारा इसको window plus down arrow की दबा सकते हो यह भी काफी कमाल का shortcut हो सकता है आपके लिए तो दोस्तों 500 shortcut की बात करें कई बार आपकी काफी सारी apps खुली होती है नीचे और अगर आपको सब आप एक साथ minimize हो जाएंगी जो कि आपके लिए काफी convenient हो सकता है दोस्तों यह थे विंटो के कुछ shortcuts आप control के shortcut बताता हूं सबसे पहले थोड़ा सा basic shortcut बता देता हूं जो की copy, cut, paste, or select में काम आता है तो दोस्तों सबसे पहले मैंने आपके लिए text document बना दिया है जिसमें आप document को खोलता हूं इसको बढ़ा करता हूं फुल स्क्रीन में करता हूं तो दोस्तों यहां आपको छोटा सा text दिख रहा है इसको आप select करने के लिए सीधा control A दबा सकते हो मतलब अगर आपको बहुत बढ़ा कोई text select करना है या कोई भी document भी select करना है कोई app select करनी है कुछ भी select क A के द्वारा आप इसको पूरा all select कर सकते हो और दोस्तों control plus C से आप इसको copy कर सकते हो और control V से आप इसको paste कर सकते हो यह बहीं के यह पेस्ट हो जाएगा यह थोड़ा उपर paste हो गया है और नीचे वाला आपको दिख रहा है दोस्तों इतना ही नहीं control A से आप all select cc copy V से paste तो control X से आप कट कर सकते हो अगर आपको कोई चीच कट करके paste करनी है कोपी करके नहीं करनी तो आप control A select करके control X से इसको cut कर सकते हो और कहीं और जाकर paste कर सकते हो बड़ी असानी से बेशक से वह कोई text document हो कुछ text हो या कोई और app या folder हो और दोस्तों जब आप document पर काम कर रहे हो अगर आपने कुछ changes करें हैं दुबारा उसमें जाके आप control S दबाके उसको save कर सकते हो अपने आप changes हो जाएंगे और फिर उसको close कर सकते हो text document को दोस्तों जो अगला control का shortcut है उसके लिए मेरे को जाना पड़ेगा Google Chrome में तो मैं window plus 2 दबाता हूं और जाता हूं Chrome में दोस्तों अगर आप एक new tab जाते हो तो हमेशा आप उपर जाकर plus button को दबाते हो जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं जैसे मैंने खोल लिया Amazon अब दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो यह Amazon खुल गया है मैं माफी चाता हूं full screen नहीं आ रही है तो दोस्तों अगर आप control plus T दबाते हो आपको plus दबाने की जूरत नहीं है उपर जाके अगर आप control plus T दबाते हो तो यह नया tab खुल कर आ जाएगा और वह वाला tab आपका close नहीं आप अपने downloads देख सकते हो यह downloads का पेज खुल जाएगा और वह existing tab जो होगा वह close नहीं होगा यह अलग tab में खुलेगा जो दोस्तों इसके साथ साथ control का एक और shortcut Chrome के लिए जैसे control J दबाके आप हिस्ट्री खुल सकते हो दोस्तों आप पूरी history देख सकते हो सिर्फ control S दबाक दोस्तों control J का यह काम होता है जैसे मैंने इसको control A दबाके सारा text उड़ादू backspace दबाके और अगर यह मैंने गलती से करा है तो आप control J दबाकर इसको दुबारा ला सकते हो मतलब कोई चीज गलती से delete हो जाए या कुछ आप remove कर दो लेकिन आप वो करना नहीं चाहते तो time आप उसको दुबारा वापस ला सकते हो और अगर गलती से दवाए control करके आप दुबारा उसको delete कर सकते हो दोस्तों अगला जो control का shortcut है वो Chrome में दुबारा काम आने वाला है अगर आप गलती से कोई tap close कर सकते हो उसको दुबारा ला सकते हो जैसे कि मैं दुबारा Amazon खौल ल कर देते हो तो control plus shift plus c से वो दुबारा आ जाएगा control plus shift plus d दोस्तों control के shortcuts भी पूरे हो गए window के भी पूरे हो आप comment box में जरूर बताना कौन-कौन से आपको नई सीखने को मिल रहे हैं बात करते हैं old के थोड़े बोती है यह दो या तीन है तो दोस्तों सबसे पहला जो shortcut है old control delete शायद सबको पता भी होगा मतलब अगर आपकी कोई game हैंक कर जाती है laptop कहीं भी किसी भी sport पर हैंक कर जाता है कोई button काम नहीं कर रहा तो यह button जरूर काम करेगा alt plus control plus delete उससे आपका सब कुछ खुल जाएगा यह जो screen आ रही है इससे आप refresh भी कर सकते हो इसको दुबारा restart भी control panel और मेरी बट्स है और दोस्तों यह है old plus tab मतलब अगर आपको मैंने खूल रखाया यह मान लो my computer is खूल रखाया और आपको जाना है chrome में तो दोस्तों आपको यहाँ पर click ले जाके click करने की जुरत नहीं है यह काफी अच्छा shortcut है मेरा तो बहुत फेवरेट है मैं इसको बहुत यूज करता हूं आप बताना आप इसको यूज करने के लिए excited हो या पहले से इसको यूज करते थे या नहीं दो तो यह shortcut मेरा फेवरेट है बिलकुल क्योंकि मेरे बहुत काम आता है अगर मैं बहुत सा नहीं है आप रोज पर क्लिक करते हो बार बार उसकी कोई जुरुगत नहीं है आप सीधा दबाओ और प्लस एफ फॉर यह देखो मेरा माई कंप्यूटर बंद हो गया कंट्रोल पैनले लिए मैं और एफ फॉर दबाता हूं और आ गया हूं डेस्टॉप पे दोस्तों इसकी लाइक और शेर जरूर कर देना तो दूस्तों इतनी कि आज की यह वीडियो आप कमेंट पॉफ में बताना मजबूल लागी आपको कौन-कौन से नई शोटकर सुनने को मिले सीखने को मिले और कौन-कौन से आपको पहले से आते थे क्या कुछ नहीं आपने शीखा आज की इ पूछे ना मैं मिलूँ आपसे जल्दी अपनी अगली वीडियो में जब तके लिए की कोचेंग फंटेग भूम